ये अंकुरित दालें हैं, मसूर की दाल है इसमें और चना है, काला चना। इसको भिगोकर स्प्राउट्स कर लिए हैं। ये अंकुरित हो गए थे, इसको मैंने उबाला नहीं है, तेज़ गर्म पानी में इसको पाँच मिनट के लिए भिगो के रख दिया और उसके बाद छान कर निकाल लिया। गर्म पानी में इसको सिर्फ भिगो के रखना है, उसके बाद छान कर निकाल लेना है। और इसके लिए मैं यूज़ करूँगी broccoli, ये खीरा है, Shimlamirch, टमाटर, आलू /optional है, आप चाहो तो एक आलू उबाल के डाल सकते हो स्वाद के लिए, नहीं तो बिना आलू के बना सकते हैं। ये मूंगफली है, मूंगफली को रात को भिगो लिया था मैंने। मूंगफली सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहती है। कच्ची मूंगफली को रात में आप भिगो दो और इसके कम से कम दस दाने अगर मॉर्निंग में आप खा लोगे तो आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। ये मैं इसी में डाल दूँगी। ये पुदीने के पत्ते हैं, छोटे-छोटे Mint. मैं इसमें धनिया नहीं डाल रही हूँ, पुदीना डाल रही हूँ। आप धनिया भी डाल सकते हो। मिर्च /optional है, अगर आपको चटपटा चाहिए तो आप मिर्च, हरी मिर्च डाल सकते हो, पर मैं इसमें हरी मिर्च नहीं डाल रही हूँ। और ये आधी टीस्पून मैंने इसमें नमक डाल दिया है। आधी टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा है, आधी टीस्पून काली मिर्च पाउडर है, आधी टीस्पून ही मैंने अमचूर लिया है। ये भी /optional है, अगर आपको खट्टा पसंद है तो आप डाल सकते हो, नहीं तो इसको भी आप अवॉइड कर सकते हो। इसके अलावा ये Lemon है, आप इसमें आधे Lemon का juice डाल सकते हो। आधे नींबू का रस मैंने इसमें डाला है। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इतनी सारी कलरफुल वेजिटेबल्स हैं इसके अंदर। सैलेड में जो भी सब्जियां आप खाते हो वो सब इसमें डाल सकते हैं। गाजर है, सैलेड पत्ता, जो भी आप डालना चाहो। ये देखिए, बहुत बढ़िया।
जो इसमें मैंने सारे मसाले डाले हैं, अगर आप वो सब नहीं डालना चाहते, आपको और आसान करना है या टेस्ट चेंज करना है तो ये एम डी एच का चंकी Chat Masala है। ये ये आप जो है Chat Masala इसमें से वन टीस्पून Chat Masala डाल सकते हो अपने स्वाद के अनुसार। तो ये सारे मसाले डालने की आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Chat Masala और आधा नींबू डालकर आप इसको मिक्स कर लीजिए और ये आपका सलाद तैयार है। ये है हेल्दी नाश्ता। Thank you. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा हम नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करेंगे कोई और हेल्दी फूड आपको दिखाने की। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.